Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question number ten and find करेंगे square root of 176.252176। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर डेसिमल के राइट साइड में जो डिजिट्स दिए हुए हैं उनका पहले पेयर बना लेते हैं। तो 76, 21, 25, राइट। और डेसिमल के लेफ्ट साइड में जो डेसिमल्स हैं उनका भी बना लेंगे। तो यहाँ पर एक का नहीं बन पाएगा, कोई बात नहीं है। अब यहाँ पर एक बात ध्यान देने की बात है कि डेसिमल के राइट साइड में यहाँ पर पेयर बन चुका है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि पेयर नहीं बन पाता। जैसे मान लीजिए कि 1.11 लेते हैं तो इसमें सॉरी 112 ले लेते हैं, तो यहाँ पर पेयर जो है डेसिमल के राइट साइड में क्या है, थ्री डिजिट्स हैं और इसमें पेयर दो वन टू का बन जाएगा लेकिन वन का नहीं बन पाएगा। तो यहाँ पर आपका पेयर कैसे बनाएंगे फिर, तो यहाँ पर पेयर बनाने के लिए क्या करते हैं कि जब भी ऑड नंबर ऑफ डिजिट्स रहेंगे डेसिमल के राइट साइड में, हम हमेशा एक जीरो बढ़ा करके उसको बना लेते हैं इवन पेयर्स, और हम फिर राइट साइड से जीरो जीरो या टू जीरो और वन वन का पेयर बना लेंगे अलग अलग से, मतलब इतना और इतना, ठीक है, ओके। तो खैर यहाँ पर तो हमारा एग्जाम्पल जो दिया हुआ है, यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया हुआ है, यहाँ पर पेयर बन जा रहा है, तो खैर यहाँ फोकस करते हैं हम लोग। चलिए वन में पहले ले जाते हैं, तो वन में ले जाएंगे तो वन से ही ले जाएंगे बिल्कुल। तो वन वन जब वन कैंसिल आउट हो गया और सेवेंटी सिक्स जो है उतार लेंगे और वन वन हो जाएगा टू। अब टू टू थ्री जा सिक्स होता है तो थ्री से चला जाना चाहिए, तो थ्री चले जाते हैं, यहाँ पर चला जाएगा। देखिए थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री टू जा सिक्स, मीन्स यहाँ पे आ जाएगा सेवन। ओके, अब डेसिमल के बाद वाला पेयर उतारना है, इसलिए अब पहले गया था वन से, अब थ्री से गया था, वन थ्री से हो गया है, वन से यहाँ पर और थ्री से यहाँ पर, और उसके बाद से डेसिमल बढ़ा लेंगे यहाँ पर भी। देखिए डेसिमल के बाद वाला जब पेयर उतारेंगे तो डेसिमल यहाँ पे लगा लेंगे, तो अब ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे ऐड कर लेंगे तो मिलेगा ट्वेंटी सिक्स। अब यहाँ पर ले जाएंगे हम, कितने बजाएगा, तो टू का टेबल पढ़िए, देखिए सेवन कितने बार आ रहा है, तो टू थ्री जा सिक्स, थ्री बार में चला जा रहा है, लेकिन थ्री से ले जाएंगे तो ज़्यादा आ जाएगा, इससे मतलब अधिक आ जाएगा, तो आपको ले जाना पड़ेगा टू से। टू टू जा फोर, टू सिक्स जा twelve, one carry over and two two जा four one five. Okay, and five में से फोर जाएगा वन, यहाँ हो जाएगा टू में से टू जाएगा जीरो, और यहाँ पे सेवन में से फाइव जाएगा टू, टू हंड्रेड वन। अब अगला वाला पेयर क्या है, ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन उतार लेंगे, यहाँ पे ऐड कर लेंगे तो मिलेगा आपको फोर, यहाँ हो जाएगा सिक्स और ये जाएगा टू। तो टू से गया था तो पहले आप टू रख दीजिए। अब यहाँ पर देखेंगे किससे जाएगा, तो टू का टेबल पढ़िए और देखिए कि ट्वेंटी कितनी बार में आ रहा है। तो टू एट जा सिक्सटीन होता है, टू नाइन जा एटीन होता है, तो नाइन बार में चला जाएगा, लेकिन नाइन से चेक करेंगे तो इससे ज़्यादा नंबर आ जाएगा, फिर एट से चेक करेंगे तब भी ज़्यादा आ जाएगा, यदि सेवन से चेक करेंगे तब इससे थोड़ा सा लेस नंबर आएगा, तो सेवन से ही हम ले जाते हैं।
तो आपको यही चीज चेक करना है हर बार कि किससे चला जाएगा, ठीक है। तो चलिए सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन का नाइन हो जाएगा, four carry over and seven four जा twenty eight and four thirty two का two and three carry over and seven six जा forty two, forty two and three forty five का five, four carry over and seven two जा फोर्टीन एंड फोर एटीन, ठीक है। माइनस कर लेते हैं तो इलेवन में से नाइन जाएगा टू, यहाँ बचा वन, इलेवन फिर हो गया, इलेवन में से टू जाएगा नाइन, ओके, एंड यहाँ पर हो गया आपका जीरो, तो टेन हो जाएगा, टेन में से फाइव जाएगा फाइव, और यहाँ बचा टे-, नाइन, नाइन में से एट जाएगा वन, अब नहीं जा पाएगा, मतलब यहाँ पे ख़त्म हो गया। अब यहाँ पर सेवेंटी सिक्स जो है लास्ट में हम उतार लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर ऐड कर लेते हैं तो सेवन सेवन फोर्टीन का फोर हो जाएगा और वन कैरी ओवर एंड फाइव हो जाएगा यहाँ पर एंड सिक्स एंड टू। अब इसके बाद जो है हम ले जाएंगे किस नंबर से, तो सिक्स चला जाएगा, क्योंकि देखिए टू सिक्स क्या होता है, फोर, टू सिक्स ट्वेल्व होता है और सिक्स से चला जाना चाहिए क्योंकि सिक्स से सिक्स में मल्टीप्लाई करते हैं तभी आता है सिक्स। तो यहाँ पर देखना होता है कि यूनिट्स प्लेस पर क्या है, तो सिक्स से ले जाएंगे तो चला जाएगा बिल्कुल ही। तो अब ये सेवन चला गया था और चला गया सिक्स से, मतलब यही आपका आंसर आने वाला है। तो सिक्स या थर्टी सिक्स का सिक्स हो गया, one carry over, sorry three carry over and six four जा twenty four and three twenty seven का seven, two carry over and six five जा थर्टी, थर्टी एंड टू थर्टी टू का टू, थ्री कैरी ओवर, फिर सिक्स सिक्स जा thirty six and three thirty nine का nine, three carry over and six to जा twelve and three fifteen, right, cancel हो चुका है। तो हमारा जो आंसर है वो आ गया है thirteen point two seven six. तो यहाँ पर आप लिख लेंगे so square root of 176.252176 is equal to 13.276. Okay, and this is your answer. Thank you so much for watching. Bye.